जी हाँ नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मैं आपका भाई रोहित True Event का होस्ट आज आपको एक अजीबो गरीब फरमान सुनाने वाला हूँ, यानी एक अजीबो गरीब जानकारी देने वाला हूँ कि पाँच रुपए के सिक्के अपनी वैल्यू कितनी रखते हैं। तो बिल्कुल दोस्तों, पिछले वीडियो में आपने देखा होगा द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान जो फसल विज्ञान कांग्रेस का जो हमने सिक्का बताया था, वो सिक्का कितना महंगा है। इसी के साथ में आपको आज भी मैं फिर से पांच रुपए के सिक्के के बारे में चर्चा करूंगा। वो पांच रुपए का सिक्का, आप यार हमारे चैनल से जब से जुड़े हो या आप भी कॉइन्स की दुनिया में जब से जुड़े हो, तब से आप एक ही चीज खोज रहे हो यार, old coins, old coins, old coins, यानी पुराने नोट, पुराने सिक्के, पुराने नोट, पुराने सिक्के। दोस्तों पुराने नोट या पुराने सिक्कों में कुछ नहीं रखा। दोस्तों बिल्कुल मैं सच बता रहा हूं, आप ये मत सोचना कि सिर्फ और सिर्फ कॉइन्स की दुनिया या जो कॉइन्स कलेक्टर्स होते हैं वो सिर्फ पुराने सिक्के लेते हैं, यानी सौ साल, पचास साल, हजार साल, ये सिक्के कभी नहीं ये होते कि रेयर होते। बिल्कुल उनमें कुछ सिक्के रेयर होते हैं, लेकिन दोस्तों जो नए कंडीशन के सिक्के हैं, यानी जो नए सालों में लागू हुए थे, जो इसी समय जो सिक्के आए थे, यानी आज मैं बात कर रहा हूं 2007 के अंदर बने सिक्के की, वो पांच रुपए का सिक्का जो 2007 के अंदर बना था और वैल्यू भी हजारों की रखता है। यानी उसको अगर हम किसी एग्जीबिशन से या किसी कॉइन्स कलेक्टर को बेचते हैं तो उसके हजारों मिलेंगे उस एक सिक्के, पांच रुपए के सिक्के के बदले। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों सुविधा हमारे पास में भले कम हो, लेकिन जो सिक्के हम बताते हैं रेयर कंडीशन के बताते हैं और बिना किसी रजिस्ट्रेशन चार्ज, बिना किसी आरबीआई लेटर के आपको सेल करना है, किसी को पैसा एक भी इन्वेस्ट नहीं करना है। तो आज हम बात कर रहे हैं दोस्तों पांच रुपए के उस सिक्के के बारे में, जो सिक्का जिसका मेटल है दोस्तों, मेटल की बात करते हैं कॉपर निकल का है, यानी कॉपर निकल का ये सिक्का बना था। और इसके वजन की बात करते हैं तो नौ ग्राम का ये सिक्का है। खादी और ग्रोमा, ग्रामो उद्योग आयोग, यानी सिक्का बना था खादी और ग्रामो उद्योग आयोग, जो लगा था मेरे हिसाब से कब जो भी लगा था 2007 में, उसको 50 वर्ष पूर्ण हुए थे। यानी कि आप 2007 से 50 वर्ष घटा लेना, तब जाके ये सिक्का जो खादी और ग्रामो उद्योग आयोग की स्थापना की गई थी और उसको 50 वर्ष पूर्ण होने पर ये कोमोमेरेटिव कॉइन्स बने थे, यानी उसकी याद में बने थे कि यार 50 वर्ष इसको पूरे हुए हैं तो ये सिक्का इश्यू में लाया गया था। एक तरफ अशोक स्तंभ का फोटो और पांच रुपए लिखा हुआ है और दूसरी तरफ देखते हैं यहाँ पे तो जो है महात्मा गांधी जी का फोटो चरखे के साथ में दिखाया गया है और यहाँ पे 50 ईयर नीचे लिखा हुआ है। ऊपर की तरफ आप एक तरफ खादी और ग्रामो उद्योग लिखा हुआ है आयोग और 50 वर्ष लिखा हुआ है। ये सब चीजें इस सिक्के के ऊपर लिखा हुआ है।
अब दोस्तों मेटल इसमें कॉपर निकल का बना था, यानी बनने में यह नहीं था कि चांदी सोने का बना है, कॉपर निकल का ये सिक्का बना था। वजन 9 ग्राम का ये सिक्का बनाया गया था, यानी 9 ग्राम वजन का ही सिक्का बनाया गया था। और अगर इसके साइज की बात करते हैं तो सर तेईस एम एम, तेईस एम एम। और शेप की बात करते हैं सर्कुलेशन। अब सर्कुलेशन का मतलब क्या है, जैसे कि ये गोल है, यानी सिक्के गोल बनाए गए, गोल इनकी जो है ढलाई हुई थी या जो इनका प्रिंटिंग आया था या इश्यू आया था उस टाइम ये सिक्के गोल बनाए गए थे। काफी सारे सिक्के चार कूट के भी होते हैं या आठ कूट के भी होते हैं, यानी अलग-अलग कोनों में भी डिवाइडेशन होता है। तो ये सिक्के सर्कुलेशन में यानी गोल, इनकी जो, जो है इनकी आकृति गोलाई ली गई थी। तो ये सिक्के मिंट जो है इनका बॉम्बे मिंट का, यानी रेयर सिक्के की बात कर रहा हूँ। ये जो खाद्य और ग्रामोद्योग के सिक्के हैं इनमें रेयर सिक्का बॉम्बे मिंट का है। और बॉम्बे मिंट के सिक्के की प्राइस की बात करते हैं तो प्राइस अक्समी फाइन कंडीशन, अक्समी फाइन कंडीशन के अंदर पाँच रुपए की पंद्रह सौ से दो हजार रुपए के बीच में रेट है, यानी एक ही सिक्के के बदले में आपको मिलेंगे पंद्रह सौ से दो हजार रुपए। और यूएनसी कंडीशन की, यूएनसी कंडीशन की पांच हजार प्लस रेट है दोस्तों, पांच हजार से प्लस रेट है। ये चीजें पुस्तक में दी गई है, जो कॉइन्स या कॉइन्स के बारे में जो पुस्तकें लिखी गई है उनमें इनका वर्णन है। तो प्लीज अगर ऐसे सिक्के आप लोगों के पास है, यानी पांच रुपए के खाद्य एवं ग्रामोद्योग आयोग को पचास वर्ष पूर्ण होने पर जो सिक्के को ऊपर निकल के बनाए गए थे, ऐसे सिक्के बॉम्बे मिंट वाले सिक्के अगर आपके पास में है तो वो बिकेंगे दोस्तों आपके, अगर यूएनसी कंडीशन का है तो पांच से प्लस में, यानी पांच हजार प्लस में ये सिक्के बिकने वाले हैं। तो अगर ऐसे सिक्के हैं तो हंड्रेड परसेंट आप सोच लो कि कितने में बिकेंगे, कैसे बिकेंगे। बेचने का तरीका बिना किसी रजिस्ट्रेशन चार्ज, बिना किसी आरबीआई लेटर, बार बार कहता है कॉइन्स एग्जीबिशंस मुद्रा प्रदर्शनी, कॉइन्स एग्जीबिशंस मुद्रा प्रदर्शनी, कॉइन्स एग्जीबिशंस मुद्रा प्रदर्शनी। फ्रॉड वाले जो रजिस्ट्रेशन चार्ज, आरबीआई लेटर वाले, सब चीजें फ्रॉड है। बिल्कुल ऐसे लोगों पे आपको विश्वास नहीं करना है। और मेरे हिसाब से 99% ऑनलाइन जो बायर होते हैं वो सब के सब फ्रॉड है। बिल्कुल हमने काफी सारे लोगों के बारे में आपको बताया, पंकज सिंह भदौरिया, काफी सारे नाम चर्चित चेहरों में शुमार है, वो सब चीजें फ्रॉड, यानी वो तो जो पंकज सिंह होता है वो तो रियल आदमी हो सकता है, लेकिन उनके नाम पे ये चीजें फ्रॉड होती है। आपने सुना होगा राजज्ञानी के नाम पे भी इतना फ्रॉड होता है, दुनिया के अंदर इसके कितने ऑफिसर्स है फिर उस राजज्ञानी को पता नहीं। काफी सारे लोगों से हम जब संपर्क करते हैं तो वो चीजें ये बताते हैं। तो अगर ये पांच का सिक्का आपके पास है तो आप सोच लेना, आपको अभी तो उसको बचा के रखिए, आने वाले समय में इनका वैल्यू बढ़ने वाला है। तो बिल्कुल ये सिक्के पुराने ही नहीं, 2007 वाले सिक्के भी इतने महंगे हो सकते हैं। तो बिल्कुल ध्यान रखना दोस्तों। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, राम राम।